जितनी स्विजलेंड की टोटल पॉपुलेशन है उससे ज्यादा इंडिया इंजिनियर्स प्रोड्यूस कर देता है उसके बाद भी रिसार्च और इनोवेशन में स्विजलेंड नम्बर वन पे है इंडिपेंडेंस के बाद से रिपब्लिक ऑफ इंडिया ने जीरो नोबल लॉरियर्स प्रोड्यूस किये हैं इन साइंस यूसे ने 100 प्लस कर दी है A.S.E.R की रिपोर्ट के एसाब से 83% एजुगेटेड इंडियां एंप्लोएबल ही नहीं है और यह जो सुन्दर पिचाई इस सत्या ने देला कि हम बात करते हैं इन्होंने भी आगे चलके अपनी एजुकेशन बाहर से ही करी है और यह सारी चीज़े जो मैं बोल रहा हूँ ना इसका root cause find out करने के लिए हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा जब Britishers हमें रूल कर रहे थे तो East India Company के सामने दो मेजर चैलेंज़े थे एक communication with Indian दूसरा workers और clerks की बहुत ज़रूती होने फिर Thomas Bevington McCoy ने हमें English Education Act of 1835 दिया जिससे उनके दोनों परपस पूरे हो पहला उनको बंदे चाहिए थे जो चुप-चाप डेस्क पर बैठें अपना काम करें questions ना करें और ज्यादा creative ना हो है Second communication in English English सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली language नहीं है उसके बाद भी English एक language की बजाए एक class बन गया इंडिया में रशिया, चाइना, फ्रांस ये सब जगा इतना obsession नहीं English को ले के जितना इंडिया में poor communication बोला जाता है अगर आपकी English अच्छी नहीं है जबकि English ना आने का मतलब है कि आपको कोई और language आती है 5 साल पुराना iOS भी आज की date में outdated माना जाता है लेकिन इतनी important चीज हमारा education system आज भी बस थोड़े से changes के साथ ऐसे ही चल रहा है हमारा education system में रटने का competition होता है जो ज़्यादा रट लेता उसके ज़्यादा मान साथ ही अब 95% जिसके Sanskrit में आये हैं वो भी Sanskrit नहीं बोल पा रहा है और basic history होने की वज़ा इतनी मोटी मोटी किताबे हैं history की जिसका कोई मतलब नहीं अगर आज की date में आपको कुछ भी पता करना आप Google से पता कर लोगे उसके लिए आपको याद करने की ज़रूत नहीं इतना कुछ और ये government school में हर class में English का subject है 12-12 साल लगाने के बाद भी लोग English नहीं बोल पा रहे है और बिना किसी book को पड़े एक 5 साल का बच्चा सीख लेता है क्योंकि उसको वैसा environment मिल जाता है A plus B का whole square is equal to A square plus B square plus 2AB इसका real life में क्या use है किसी को नहीं पता ना principal, ना teacher, ना बच्चे बस पढ़ाय चले जा रहे है हो जगता है इसका कुछ मतलब हो लेकिन आप try करके देखा है ना किसी को नहीं पता हाँ, 2AB की जगा अगर आपने 3AB बोल दिया तो चार लोग हसने वाले मिल जाएंगे आपके उपर kindergarten में जो बच्चों को सिखाने के लिए technique यूज होती है वो लाख गुना अच्छी है college की रटने वाली techniques है और जिन बच्चों के बहुत ज़्यादा number आते है जो चुपा-चुपा के exam में लिखते हैं आप देखो कि जब वो real life में जाते हैं तो ज़्यादा तर crumble करते हो हर किसी को same flavors और same चीज़ सिखाई जाती है बीना उसकी capability देखे और creativity का तो दूर दूर तक मतलब नहीं होता अब एक line से आप शेर, मचली, सांफ, हाथी सब को line से खड़ा कर दो और उनसे को पेड़ पे चड़ो उनको तो जिंदगी पर यहीं लगेगा कि वो तो किसी काबिल ही नहीं और द्रोना चार ने भी पांड़ों को उनकी skill set के हिसाब से उनको चीज़ें सिखाई सब को एक ही चीज नहीं सिखा दी और हमारे education system में ज्यादा options भी नहीं है सबसे उपर science, और commerce और सबसे नीचे जाके कही नमबर आता arts का, art लेने वाले को तो लोग इतना हलके में लेते हैं जैसे वो किसी काम कहीं नहीं है हर माब आपको तो इंजिनिर रे डॉक्टर ही बनाना है college वाले अगर extra course रग भी देते हैं तो माब आप entry नहीं कराएंगे तो वो सारा पैसा बरबाद होगा college का तो options कहां से आएंगे और बच्पन से ही आपकी training स्टार्ट हो जाती है माब, भाई, बहन, relative सब यहीं समझाते हैं अगर आपके marks नहीं आया और job नहीं लगी तो आपकी जिन्दिगी बेकार और life की creativity को आप रखते हो side में और यह अच्छे marks और अच्छी job पाना आपका सपना मन जाता है अब यह सपना पूरा हो जाता है तो बहुत बड़ी है दूसरे को jealous फील कराओगे नीचा फील कराओगे और इस छोड़ी सी उमर में तो successful नहीं होगे चाए वो जो भी हो धीरु भाई अम्मानी, विराट कोली, आमिर खान नरेन मोदी यह सब हमारे इस current education system के trap में नहीं फंसे इन्होंने खुद सीखा, खुद educate हुए और खुद आगे बढ़े किसी company के CEO को अगर यह कहा जाए कि आप अपनी company के सारे department में interview दीजे, तो कोई guarantee नहीं है कि वो सारे department के interview निकाल लेगा और यह भी हो सकता है कि वो आदे से ज़्यादा department के लिए qualify ना करे education wise लेकिन वो पूरी company चला सकता तो यह जो एक skill है, इसके बारे में बात क्यों नहीं होती है, लोग अपनी 25% से ज़्यादा जिंदेगी current education system में लगा दोते हैं, ताकि अपने से कम पड़े लिखे आदमी की company में जाके उसके सपने पूज़े कर सकें, इंडिया का जो current education system है, अगर वो इतना ही अच्छा है तो जो भी celebrities हैं, politicians हैं, वो अपने बच्चों को बात है, मैं आईये स्पीसियस की तो बात नहीं करता हूँ वो तो एक passion की बात होती है लेकिन कुछ लोग 5-6 साल से तैयारी करना है कि कोई भी government job मिल जाओंगे उनसे पूछो कि क्यों ऐसे इतने टाइम से लगे हुए तो एक ही चीज बोलेंगे कि job secure है मतलब आप काम नहीं भी करोगे तो आपको निकाला नहीं जाएगा ये सारी काम चोरी वाली बाते, mind में इसी लिए आती है, क्योंकि हमारा जो current education system की नहीं उस समय cloud computing, SEO, digital marketing ये सब jobs पहले exist ही नहीं करती थी हम लोगों को agile होना पड़ेगा नहीं नहीं, चीजों को सीखने के लिए open रहना पड़ेगा creative mind लगाना पड़ेगा ये सारी के लिएगा